जय श्री राम मित्रगणों, वरुथिनी एकादशी 2023 15 अप्रैल को है या 16 अप्रैल को, और इसके शुभ मुहूर्त की जानकारी से पहले बता दें कि मान्यता है कि Ekadashi तिथि को भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से व्रती के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं, शारीरिक पीड़ा दूर हो जाती है और दस हजार वर्षों की तपस्या के बराबर फल की प्राप्ति होती है इस Ekadashi के करने से। मित्रगणों, आप सभी जानते हैं हिंदू धर्म में Ekadashi का विशेष महत्व है। Ekadashi तिथि भगवान विष्णु को समर्पित है। भारतीय पंचांग के अनुसार वैशाख मास के कृष्ण पक्ष के दौरान और दक्षिण भारतीय पंचांग के अनुसार चैत मास के कृष्ण के दौरान वरुथिनी एकादशी का व्रत रखा जाता है। हालांकि दोनों पंचांग के अनुसार Ekadashi की तिथि एक ही पड़ती है। अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार यह व्रत कभी मार्च तो कभी अप्रैल में पड़ता है, लेकिन इस बार वरुथिनी एकादशी 16 अप्रैल दिन रविवार को पड़ रही है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार राजा मंधाता जो राक्षस कुल में जन्म लेकर वरुथिनी एकादशी करने के कारण अंत में स्वर्ग यानी मोक्ष को प्राप्त हुए। इस Ekadashi के शुभ मुहूर्त की बात की जाए तो 15 अप्रैल को शाम आठ बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर 16 अप्रैल को शाम छः बजकर चौदह मिनट को पर ये Ekadashi समाप्त होगी। Ekadashi का व्रत इस प्रकार कर सकते हैं। इस दिन सबसे पहले सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और स्वच्छ कपड़े पहनें। मंदिर में दीपक प्रज्वलित करें। मंदिर में देवी देवताओं को स्नान कराने के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र पहनाएं या पवित्र जल छिड़कें। अगर आप व्रत कर रहे हैं तो व्रत का संकल्प लें, भगवान विष्णु का ध्यान मनन करें। भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की पूजा का विशेष महत्व है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करने से सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। भगवान विष्णु को भोग लगाएं। भगवान विष्णु के भोग में तुलसी को जरूर शामिल करें। इस बात का ध्यान रखें, भगवान सिर्फ सात्विक भोजन का ही भोग स्वीकार करते हैं। वरुथिनी एकादशी के दिन द्विपुष्कर समेत कई शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन शुक्ल योग पूरे दिन रहेगा, जो 17 अप्रैल को सुबह बारह बजकर तेरह मिनट पर समाप्त होगा। इसके अलावा इस दिन ब्रह्म योग भी है। मान्यता है इन योगों में किए गए कार्य शुभ फलदायी होते हैं। वरुथिनी एकादशी के व्रत के महत्व की बात की जाए तो शास्त्रों के अनुसार वरुथिनी एकादशी व्रत करने से जातक की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस दिन भगवान विष्णु की आराधना करने से भक्त सभी सुखों को भोग कर अंत में वैकुंठ प्राप्त करते हैं। जाने अनजाने में किए गए पापों से मुक्ति मिलती है। Ekadashi का व्रत करने के बाद अंतिम क्रिया है पारण। 17 अप्रैल को एकादशी व्रत का पारण सुबह पाँच बजकर चौवन मिनट से शुरू होकर आठ बजकर उनतीस मिनट तक शुभ मुहूर्त रहेगा। इस शुभ मुहूर्त में व्रत का समापन आप कर सकते हैं। अगर आप हमारी तरह शुभ मुहूर्त के समय से समय तक रहते हैं तो व्रत समाप्त होने के बाद शुभ मुहूर्त या उसके बाद भगवान को स्मरण करते हुए व्रत का पारण करें। भगवान सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं, आपकी भी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। श्री विष्णु सुनिए विनय, सेवक की चितलाय, कीरत कुछ वर्णन करूं, दीजिए ज्ञान बताए। जय भगवान विष्णु की।